Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So CBSE board examination का रिजल्ट सभी स्टूडेंट वेट कर रहे हैं जिन्होंने भी CBSE board 10th and 12th का एग्जाम दिया हुआ है 2024 का। अब इसमें जो रिजल्ट है, लगभग सभी स्टेट बोर्ड्स के रिजल्ट आ चुके हैं एंड आईसीएसई का भी रिजल्ट आ चुका है, लेकिन सीबीएसई का रिजल्ट 10th and 12th दोनों क्लासेस के लिए रिजल्ट अभी नहीं आया है और स्टूडेंट इसका वेट कर रहे हैं। तो हम जानेंगे कि कब तक आपका रिजल्ट आ सकता है। एंड इसके अलावा सीबीएसई की तरफ से एक और रिजल्ट को लेकर के कि आफ्टर रिजल्ट आपको क्या करना होगा, ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको दी गई है। लेटेस्ट नोटिस सीबीएसई की तरफ से रिलीज किया गया है, जिसमें हम जानेंगे उस नोटिस में क्या कुछ दिया गया है, सारी कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स भी उसमें कवर की गई हैं। अगर आप एग्जामिनेशन के बाद आपको जो भी रिक्वायरमेंट रहती है, कई स्टूडेंट्स हैं जो जैसे कि रीचेकिंग वगैरह या बहुत से अलग-अलग, तो तीनों के लिए अलग-अलग डेट यहाँ पर बता दी गई हैं, इंपॉर्टेंट डेट्स हैं। और ये सीबीएसई की तरफ से रिजल्ट डिक्लेयर करने के पहले क्यों दी गई हैं, इसका भी रीज़न इन्होंने इस नोटिस में बताया है। तो अगर आपने भी सीबीएसई 10th and 12th के एग्जामिनेशन दिए हुए हैं, 10th का या 12th का, तो वीडियो में बने रहिएगा, ये वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी आप देख रहे हैं मैं सीबीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट पर हूं और इसमें आप देखेंगे यहाँ पर इम्पोर्टेंट नोटिस आया हुआ है, जिसमें आप यहाँ पर देख रहे हैं information regarding verification of marks and related activities. ये 6 मई 2024 को न्यू नोटिस यहाँ पर रिलीज़ किया गया है और ये verification of marks and related activities को लेकर के यहाँ पर ये नोटिस है। तो चलिए हम इसको ओपन करेंगे और जानेंगे इस नोटिस के बारे में। तो अभी आप यहाँ पर देख रहे हैं ये नोटिस मैंने ओपन किया हुआ है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा board, central board of secondary education, six May 2024 को ये नोटिस सर्कुलर यहाँ पर रिलीज किया गया है। वेरिफिकेशन 2024 सीबीएसई यहाँ पर बताया गया है evaluation of the answer books is done under a well settled policy. मैं आपको यहाँ बता दूं इस नोटिस में क्या बताया गया है पूरा सब कुछ, अगर आप चाहें तो आप भी इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। इसमें क्या है, रिजल्ट के बाद में बहुत से स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो अपनी मार्किंग से सेटिस्फाई नहीं होते हैं, जो उनको परसेंटेज या मार्क जो दिए गए हैं उनसे वो सेटिस्फाई नहीं होते हैं। ऐसे में वो अपनी बुक्स को, सॉरी जो नोटबुक है एग्ज़ाम, इनको आप रीचेकिंग, अपनी जो उत्तर पुस्तिका है उसको आप रीचेकिंग के लिए डालते हैं, या आप इसकी कॉपी लेना चाहते हैं, स्कैन फोटोकॉपी आप यहाँ पर लेना चाहते हैं, तो उनके रिगार्डिंग ही यहाँ पर ये नोटिस आया हुआ है। और ये रिजल्ट के पहले क्यों यहाँ पर आया है, कौन-कौन सी डेट इसमें आई है वो भी हम देखेंगे। पहले आप देख लीजिए कि रिजल्ट अभी सीबीएसई की तरफ से डिक्लेयर नहीं किया गया है, CBSE board examination result, लेकिन उसके पहले ये नोटिस यहाँ पर रिलीज कर दिया गया है। ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि इन्होंने यहाँ बताया है कि ये ऑब्जर्व किया गया है कि many students and parents जो कि अपने आंसर से जो मार्किंग उनको दी गई है उससे वो सेटिस्फाई नहीं होते हैं। ऐसे में जो स्टूडेंट्स हैं, पेरेंट्स हैं, ये यहाँ पर आफ्टर लास्ट डेट, जो लास्ट डेट होती है उन लास्ट डेट के बाद में करेक्शन के लिए पहुँचते हैं या रीचेकिंग के लिए पहुँचते हैं और ये ऑफलाइन तरीके से ऑफिस में जाकर के ये काम करवाते हैं या कहते हैं ऐसा करने के लिए, जो कि वैलिड नहीं है। क्योंकि यहाँ पर ये जो सारी प्रोसेस होती है, रीचेकिंग है या स्कैन कॉपी है, ये आप ऑनलाइन मोड पर ही होती है। यहाँ पर मेंशन किया गया है no request after the last date and in offline mode. ये सारा सब कुछ जो भी होगा एग्जाम के बाद, अगर आप सेटिस्फाई नहीं हैं और आप अपनी कॉपी देखना चाहते हैं या आप उसको रीचेकिंग कराना चाहते हैं या फोटो कॉपी, स्कैन फोटो कॉपी आप उसकी लेना चाहते हैं, तो इन सब के लिए सिर्फ ऑनलाइन मोड पर ही आप यहाँ पर ये प्रोसेस कर सकते हैं, ऑफलाइन नहीं कर सकते हैं। अभी तक जैसे ये बाद में अगर इन्फॉर्म देते थे रिजल्ट के बाद में, तो बहुत से जो पेरेंट्स हैं या स्टूडेंट हैं वो वेबसाइट पर जाकर के डेट्स वगैरह चेक नहीं करते थे कि क्या लास्ट डेट रहेगी, और उसके बाद में वो जब आते थे और ऑफलाइन तरीके से वो इस काम को करने के लिए बोलते थे जो कि वैलिड नहीं है, तो वहाँ नहीं किया जाता था। तो ऐसी कोई परेशानी आपको ना हो, इसलिए ये रिजल्ट डिक्लेयर करने के पहले, क्योंकि अभी रिजल्ट नहीं आया है, तो ऐसे में सभी स्टूडेंट्स, पेरेंट्स जो भी CBSE board examination का वेट कर रहे हैं वो सभी वेबसाइट पर अपडेट रहते हैं। तो ये नोटिस अभी मैक्सिमम के पास पहुंच गया होगा, जिससे उनको डेट्स की इंफॉर्मेशन हो जाएगी। ओके, ये इसी कारण इन्होंने रिजल्ट के बाद में ना करके, क्योंकि एक बार रिजल्ट डिक्लेयर हो जाता है उसके बाद वेबसाइट पर कोई भी अपडेट नहीं रहता है, तो रिजल्ट के पहले इन्होंने यहाँ पर ये अपडेट दे दिया है। चलिए अब हम इसमें इंपॉर्टेंट डेट देख लेते हैं। तो ये डेट आप जरूर याद रखिएगा अगर आप करेक्शन वगैरह या रीचेकिंग वगैरह कराना चाहते हैं, फोटोकॉपी स्कैन लेना चाहते हैं आप अपनी आंसर शीट का, जिसमें कि फर्स्ट आप देख रहे हैं वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स। जो वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स के लिए जो शेड्यूल रखा गया है वो रिजल्ट डिक्लेयर होने के फोर्थ डे से, fourth day from date of declaration of result, और यहाँ से लेकर के eighth day from date of declaration, यानी फाइव डेज तक आपके लिए ये वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स के लिए ओपन रहेगा। याद रखिएगा, जिस दिन CBSE board का एग्जाम डिक्लेयर किया जाएगा उस दिन से पाँच दिन आपके लिए रहेंगे जिसमें आप वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स करवा सकते हैं। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट डेट्स हैं आप सभी के लिए, इसलिए इनको अच्छे से ये पीडीएफ आप डाउनलोड कर लीजिए, डेट याद रखिए। सेकेंड है यहाँ पर scan photocopy of the evaluated answer books. तो इसके लिए जो डेट है ये nineteenth day from date of declaration of result.
To twenty day from date of declaration of result. Result declare होने के 19वें और 20वें दिन, ये दो दिन के लिए सिर्फ आपके लिए ओपन रहेगा, ठीक है। सिर्फ 19वें दिन, और डेट नहीं है ये, नाइनटीन्थ डेट नहीं है, याद रखिएगा। रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद 19वें दिन, ठीक है, 19 और 20वें दिन, ये दो दिन सिर्फ आपके लिए यहाँ पर ये फैसिलिटी दी जा रही है, तो याद रखिएगा ये सारी डेट्स आप। नेक्स्ट है यहाँ पर लास्ट रीएवोल्यूशन आंसर्स, इसके लिए आपका twenty fourth day and twenty fifth, यहाँ पर भी सिर्फ आपको दो दिन का ही टाइम दिया जा रहा है। जिस दिन रिजल्ट डिक्लेयर होगा उससे twenty fourth day and twenty fifth day declaration of result आप यहाँ पर रीएवोल्यूशन आंसर्स कर सकते हैं। तो ये तीनों के लिए आपको यहाँ इंपॉर्टेंट डेट्स बता दी गई हैं, इनको आप जरूर याद रखिएगा। इस पीडीएफ को आप ऑफिशियल साइट से डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि ये जो डेट है इन्हीं में आप ये करेक्शन या आप जो बुक वगैरह देखना चाहते हैं, फोटोकॉपी स्कैन, ये सारा आप इसके बाद में नहीं कर पाएंगे और ये सभी आपको ऑनलाइन ही करना होगा। तो जैसे ही आप ये डेट जो आपको दी गई है, फोर्थ डे या एट्थ डे जो पाँच दिन का स्टार्टिंग में दिया है, उसके बाद दो दो दिन के दिए, इसमें जब आप ऑफिशियल साइट पर जाएंगे तो वहाँ पर आपको एक्टिव मिल जाएगी लिंक, वहाँ से आप ये अपनी प्रोसेस आगे की कर सकते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। अगर हम बात करें कि सीबीएसई एग्जामिनेशन जो बोर्ड एग्जामिनेशन है इसका रिजल्ट कब तक आ सकता है, तो अभी यहाँ पर ऐसा सीबीएसई की तरफ से कोई भी अपडेट नहीं आया रिजल्ट को लेकर के, लेकिन पॉसिबिलिटी है कि बीस से, अ, बीस बाईस मई के आसपास आपका यहाँ पर रिजल्ट डिक्लेयर किया जा सकता है। कई जगह आपने सुना होगा कि पंद्रह के पहले भी रिजल्ट आ सकता है, लेकिन अभी ऑफिशियली ऐसा कोई भी अनाउंसमेंट नहीं किया गया है कि रिजल्ट कब तक आ सकता है, लेकिन फिर भी पॉसिबिलिटी है कि यहाँ पर आपका जो रिजल्ट है वो बीस मई के बाद में बीस से पच्चीस के बीच में आपका रिजल्ट आ सकता है। ओके, तो ये एक इम्पोर्टेंट, अ, अब यहाँ पर जो आपको बताई गई है ये जो डेट है इसमें भी इन्होंने एक बार और यहाँ कर दिया है कि जो एक्चुअल शेड्यूल्ड होगा will be issued once the result is declare. Result declare होने के बाद भी आपको एक बार फिर से इन्फॉर्म किया जाएगा। तो अभी तो इन्होंने ये डेट आपको बता ही दी है, इसके बाद आप रिजल्ट के बाद भी यहाँ पर थोड़ा सा अपडेट रहिएगा वेबसाइट पर। ओके, सो video अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.